नमस्कार दोस्तों, मैं Rohit Bapat, मेरे YouTube channel पे आप सभी का स्वागत। दोस्तों, संत तुकाराम महाराज जी का अभंग Bolava Vitthal पाहावा विठ्ठल, इस अभंग का हिंदी अनुवाद मैं सरल शब्दों में आपके सामने रखने जा रहा हूँ। मेरा प्रयास ये होगा कि सरल शब्दों में इस अभंग का भावार्थ आप सभी को मैं बता सकूं। तो देखते हैं ये अभंग और उसके बाद इसका अनुवाद और भावार्थ। तो अभंग ऐसा है, Bolava Vitthal पाहावा विठ्ठल करावा विठ्ठल जीव भाव, येणें सोसें मन जालें हांवभरी परती माघारी घेत नाही। बंधनापासूनि उकलली गांठी देतां आली मिठी सावकाशें। तुका म्हणे देह भारिला विठ्ठलें कामक्रोधें केलें घर रितें। दोस्तों, भावार्थ समझने से पहले आपको थोड़ी जानकारी हो संत तुकाराम महाराज जी के बारे में, इसलिए उनके आध्यात्मिक जो पार्श्वभूमि है उसके बारे में। Sant Tukaram महाराज जी Vaishnav थे, विष्णु भक्त थे और Adwaita सिद्धांत के भी मानने वाले थे। भक्ति मार्ग से द्वैत से Adwaita तक जो एक प्रवास है, एक जो यात्रा है, वो उसके बारे में उनके बहुत सारे अभंग हैं। तो इस पार्श्वभूमि में हम सारे अभंगों का भावार्थ समझने की कोशिश करेंगे। उनके सभी अभंगों का मूल जो है वो कहीं ना कहीं जाके Adwaita सिद्धांत और Sanatan जो है पद्धति वहाँ पे जाके टिकती है। तो आइए देखते हैं अभंग और इसका अनुवाद और भावार्थ समझने की कोशिश करते हैं। तो पहली पंक्ति ऐसी है कि Bolava Vitthal पाहावा विठ्ठल करावा विठ्ठल जीव भाव। अगर इसका सीधा सीधा हिंदी मराठी से हिंदी में अगर मैं अनुवाद करूं तो ये होगा कि विठ्ठल कहो, विठ्ठल देखो, विठ्ठल करो जीव भाव। तो ये संत तुकाराम महाराज जी की भक्ति है जो ये कहती है और उनकी ये अवस्था में वे पहुंच गए हैं जहाँ पे वे कहते हैं कि और कुछ न बोलो, सिर्फ विठ्ठल का नाम लो, और कुछ न देखो, सिर्फ विठ्ठल को देखो, और कुछ न करो, सिर्फ विठ्ठल ही विठ्ठल करो। जीव भाव, जीव भाव यानी मन लगा के, जी जान से, पूरी श्रद्धा से और आस्था से। दोस्तों, जो लोग आ, मराठी संस्कृति के बारे में न भी जानते हो, उनके लिए मैं एक और एक उदाहरण देता हूँ कि हमारे यहाँ पे प्रभु श्री राम का नाम भी इसी आदर से लिया जाता है। जैसे कहते हैं कि मुझे राम ही को देखना है, राम ही के बारे में बोलना है, मुख में राम नाम ही रहना चाहिए और मैं सिर्फ श्री राम, श्री राम और श्री राम ही करता रहूँगा। ये शायद आपने सुना होगा। तो उसी तरह से Sant tukaram महाराज जी अब इस अवस्था में पहुंच गए हैं कि जहाँ पे उनको सिर्फ विट्ठल ही विट्ठल दिखाई दे रहा है, जिनके वो भक्त थे। तो ये कह रहे हैं कि Bolava Vitthal. और विट्ठल जो है, एक तो ये है कि विट्ठल तो भगवान का रूप है, ये तो एक बात हो गई। लेकिन अगर विट्ठल अगर को हम ये पूरी तरह से अगर देखने की कोशिश करें तो इस विट्ठल में Sant tukaram महाराज जी परब्रह्म भी देख रहे हैं। वो जो परम तत्व है, परब्रह्म जो है, वो भी इस विट्ठल में उन्हें दिखाई दे रहा है। वो जो परम सत्य है, जो निर्गुण है, निराकार है। ये देखिए बहुत बड़ी विडंबना है, इसीलिए ये समझना ज़रूरी है कि द्वैत से Adwaita तक की यात्रा कैसे होती है। विट्ठल तो है, उसकी मूर्ति भी है, उसके मंदिर भी हैं, लेकिन विट्ठल में हम उस परब्रह्म की, परम तत्व की, परम सत्य की एक कल्पना कर रहे हैं जो निर्गुण है, निराकार है। तो यही Sant tukaram महाराज जी हमें कह रहे हैं कि Bolava Vitthal, अपने मुख में विट्ठल का नाम रहो, अपने परमेश्वर का नाम रहना चाहिए। पाहावा विठ्ठल, विट्ठल ही देखो। अब इसका अर्थ ये भी हो सकता है कि जहां भी देखो, अगर तुम्हें श्रद्धा है तो हर जगह तुम्हें विट्ठल दिखाई देगा, तुम्हारा भगवान जो है वो दिखाई देगा। जैसे हम कहते हैं कि मराठी में जळी स्थळी काष्ठी पाषाणी, हर जगह पे जहाँ पे आप देखो वहाँ पे आपको वह भगवान दिखाई देगा। तो वो परमेश्वर जो है वो हर किसी चीज़ में आपको दिखाई देगा। पाहावा विठ्ठल, इस अवस्था में आप पहुंच जाओगे। करावा विठ्ठल जीव भाव। अब ये करावा, करावा यानी करो, तो करो विठ्ठल, ये वैसे तो इसके कोई बहुत ज़्यादा अर्थ इसमें से निकलता नहीं है अगर हम सीधा सीधा अनुवाद करें, इसीलिए हम भावार्थ में जाएंगे। इसलिए मैंने पार्श्वभूमि भी आपको थोड़ी सी बताई। करावा विठ्ठल जीव भाव, करावा विठ्ठल यानी क्या करें?
तो उस परमेश्वर की सेवा करें, ऐसा काम करें जो आपको उस परमेश्वर से और आप में जो अंतर है वो कम कर सके, आपको उस परमेश्वर के और थोड़ा नज़दीक जाने के लिए मदद कर सके। ऐसा कुछ करो, जीव भाव, मन लगा के करो, पूरी आस्था और श्रद्धा से करो। फिर दूसरी पंक्ति क्या कहती है कि येणें सोसें मन जाले हावभरी, परती माघारी घेत नाही। ये ध्रुपद है। एक और एक चीज जाते जाते कहना चाहूँगा कि ये जो अभंग जो है वो ऐसे ही कविताएं नहीं है। ये अभंग संत जो थे उन्हें गाते थे। जब भी कोई मंडली होती थी, सभा होती थी या फिर भक्तों का जमावड़ा होता था, तब ये अभंग संत महात्मा जो थे पुराने हमारे, वो गा के सुनाते थे। हमारी पद्धति ही, संस्कृति ही सब शब्दों की रही है, लिखने की नहीं है। इसलिए सारे जो हमारे पुराने ग्रंथ भी जो है वो कविता के माध्यम में है, क्योंकि उन्हें पढ़ा जाता था, उन्हें बोला जाता था, लिखा नहीं जाता था। तो इसीलिए ये ध्रुपद जो है वो गाने से आया है, क्योंकि ये गाते थे, अब भी गा रहे हैं। तो दूसरी पंक्ति यह है कि येणें सोसें मन जाले हावभरी। इसका अगर हम सीधा सीधा अनुवाद देखें तो यह है कि येणे, येणे मतलब इस तरह से, सोसे, सोसे यानी आपकी सहनशीलता या फिर अब मांगना, दोनों भी तो अर्थ इसमें निहित है। मन जाले हावभरी, मन यानी मन, जाले यानी हो गया, हावभरी, हावभरी यानी बहुत इच्छा हो रही है, लालसा हो रही है कि ये मुझे चाहिए। परती माघारी घेत नाही, परती यानी वापिस, माघारी यानी पीछे, घेत नाही यानी जा नहीं रहा है। तो सीधा सीधा अर्थ यह है कि ये सब देख के विट्ठल विट्ठल ही विट्ठल हर जगह देख के ये जीव भाव उसका विट्ठल का नाम लेते हुए, उसका मनन करते हुए अब मेरे मन की अवस्था ये हो गई है कि ये अब लालसा से भर गया है। और ये लालसा कैसी? ये कोई वस्तु की लालसा नहीं है, ये उस परमेश्वर से मिलने की लालसा है। ये कोई वस्तु की, पदार्थ की, पैसों की, ये लाल लालसा तो संतों में हो ही नहीं सकती।
तो इस अवस्था में संत तुकाराम महाराज जी हैं कि वो कह रहे हैं कि अब ये सब करके Bolava Vitthal पाहावा विठ्ठल करावा विठ्ठल जीव भाव ये करके अब मेरा मन इस अवस्था में पहुंच गया है कि अब उसे लालसा हो रही है कि हे भगवान, हे परमेश्वर, मुझे आप अपना रूप दिखाइए, मुझे आप अपने में शामिल कराइए, मुझे अपने जगह चरणों में जगह दीजिए, उस Adwaita से मिलाइए। तो ये लालसा हो रही है, प्रखर इच्छा हो रही है, हाव हो रही है। हाव मराठी में प्रखर इच्छा को कहते हैं। और इससे हो क्या रहा है कि परती माघारी घेत नहीं, अब ये माघारी पीछे जाना है। ये कह रहा है कि मन अब इतना उत्तेजित हो गया है इस लालसा से, इस प्रबल इच्छा से, कि उसे अब पीछे मुड़ के जाने का मन ही नहीं हो रहा है। और पीछे कहाँ पे जाना है? तो उस संसार में, उस विश्व में, उस जग में। क्योंकि जिस अवस्था में संत महाराज थे कि जहाँ पे वस्तु स्वरूप, जिसको मराठी में और एक बहुत अच्छा शब्द है विषय, विषय यानी वस्तुएं, पैसा हो गया, ये जो सारी ऐहिक चीज़ें जो हैं, जो माया तत्व जो जिसे हम कहते हैं, ये जो माया है, ये संसार जो है, वहाँ पे जाने का मन नहीं कर रहा। अब ये अवस्था हो गई है कि मुझे उस दुनिया में फिर से नहीं जाना है, मुझे अब परमेश्वर में विलीन हो जाना है। इसे अब पीछे जाने की कोई सोच भी नहीं आती मन में। इस ये अवस्था हो गई है मेरे मन की, ये सोसे मन जाले हावभरी, वो इच्छा हो रही है और अब मुझे मुड़ के नहीं जाना, मुझे मुड़ के उस संसार में नहीं पड़ना है, उस माया में नहीं पड़ना है, उसमें मुझे आ, नहीं रहना है, ये पीछे नहीं जाना है। ये पीछे यानी संसार में नहीं जाना है, वो छोड़ के अब आ गए यहाँ पे। तीसरी पंक्ति क्या कहती है? बंधनापासूनि उकलली गाठी, देता आली मिठी सावकाशे। इसका सीधा सीधा अनुवाद यह है कि बंधनापासूनि, बंधनापासूनि यानी बंधन से, बंधन से उकलली गाठी, गांठ जो होती है, जैसे डोरी में गांठ होती है, वो गांठ जो है वो गाठी उकलली यानी छूट गई, ढीली हो गई। देता आली मिठी सावकाशे, देता आली मिठी, इसका मतलब यह है कि मैं आलिंगन दे पा रहा हूँ या फिर दे चुका हूँ, दे सकता हूँ। सावकाशे यानी धीरे धीरे, हौले हौले जिसे कहते हैं।
तो पूरा अर्थ यह है कि बंधन से, बंधन की जो गांठ है वो अब ढीली हो रही है, ढीली हो गई है और मैं आलिंगन दे पा रहा हूँ, धीरे धीरे से मैं आलिंगन दे पा रहा हूँ। तो ये अवस्था अब आ, कल्पना कीजिए क्या अवस्था होगी कि परमेश्वर सामने नहीं है, परमेश्वर Adwaita है, निर्गुण है, निराकार है, फिर भी उस विट्ठल को आलिंगन देने की जो एक मनीषा है वो तो संत तुकाराम महाराज जी को प्रफुल्लित कर रही है कि ये जो बंधन जो था संसार का, उससे अब मैं मुक्त हो रहा हूँ। ये जो गांठ जो है वो ढीली हो रही है, ढीली पड़ रही है, उसकी वजह से मैं मुक्त हो रहा हूँ। और ये गांठ भी कैसी? ये गांठ है संसार की, ये गांठ है माया की, ये गांठ है मोह की। ये मोह ही जो है जो इंसान को, आदमी को अपने परमेश्वर से मिलने से रोकता है। तो अब ये अवस्था में संत तुकाराम महाराज जी चले गए हैं जहाँ पे ये जो बंधन है, जो संसार का, विश्व का, मोह का, माया का जो बंधन है, रिश्तों का भी जो बंधन है, उसकी गांठ भी अब ढीली पड़ रही है। जब परमेश्वर के दर्शन हो रहे हों, जब उस परम तत्व के दर्शन हो रहे हों, उसका अनुभव हो रहा हो, उसकी अनुभूति हो रही हो, तो इस संसार को कौन पूछता है? इस अवस्था में संत तुकाराम महाराज जी गए हैं जहाँ पे वो कह रहे हैं कि इस बंधन से मैं अब मैं मुक्त हो रहा हूँ। और इस आनंद में जो वे मन ही मन इसकी कल्पना कर रहे हैं, जिसका अनुभव वे ले रहे हैं, इसकी अनुभूति कर रहे हैं कि ये जो मिठी है, जो आलिंगन है, ये आलिंगन किसको है? उस परमेश्वर को है। और सीधे शब्द में कहा जाए तो विट्ठल को है। उस विट्ठल को आलिंगन देना, ये कल्पना कीजिए कि अपने भगवान को आलिंगन देना, उसके चरणों को आलिंगन देना, इससे सुख क्या होगा। और वह भी ऐसे नहीं कि आप गए दो मिनट में और आप चले गए बाहर, ऐसे नहीं। धीरे धीरे, सावकाशे, धीरे धीरे करके आप परमेश्वर के चरणों को आलिंगन दे रहे हैं, परमेश्वर को आलिंगन दे रहे हैं, उस परम तत्व को आलिंगन दे रहे हैं, उस Adwaita को आलिंगन दे रहे हैं। ये देता आली मिठी जो है, और उससे भी आगे जाके ये जो मोक्ष है, उसे आलिंगन दे पा रहे हैं। तो मोह से संसार की बंधनों से मुक्त होके, रिश्तों के बंधनों से मुक्त होके ये गांठें उकल के उस वो गांठें जो है वो ढीली पड़ रही हैं और धीरे धीरे वे परमेश्वर को आलिंगन देने का अनुभव कर रहे हैं, अनुभूति ले रहे हैं, उस मोक्ष की अनुभूति ले रहे हैं, उसके बहुत ही निकट जाके पहुंच गए हैं। और जब ऐसा होगा तो क्या होगा? तुका म्हणे देह भारीला विठ्ठले, काम क्रोधे केले घर रीते। जब आप इस अवस्था में पहुंच गए हो जहाँ पे मोह माया कुछ काम नहीं करती, संसार का कोई बंधन नहीं होता, आप परमेश्वर को आलिंगन देने के लिए मुक्त हो गए हो और मोक्ष की तरफ बढ़ गए हो, उस Adwaita की तरफ बढ़ गए हो, तो क्या होगा? तुका म्हणे देह भारीला विठ्ठले। तुका म्हणे यानी तुकाराम महाराज जी ऐसा कह रहे हैं। जैसे कबीर के दोहों में होता है कि कहे कबीरा, वैसे तुका म्हणे, म्हणे यानी कह रहे हैं। तुका यानी संत तुकाराम महाराज जी को, जो खुद को तुका कह रहे हैं। देह यानी देह, भारीला विठ्ठले, भारीला विठ्ठले यानी उससे पूरा भर चुका है, उसमें लिप्त हो गया है। विठ्ठल में ये देह जो है, ये पूरा अ, शरीर जो है वो लिप्त हो चुका है विठ्ठल में, उस परम तत्व में, वो जो परम सत्य है परमेश्वर जो है उसमें लिप्त हो गया है पूरा देह। और उससे क्या हो गया? काम क्रोधे केले घर रिते। काम और क्रोध ये दो ऐसे पाप हैं जो किसी भी, किसी भी नर और नारी को मोक्ष से भटका सकते हैं, सत्य से भटका देते हैं। और तरह तरह के पाप जो है जो मन में उत्पन्न हो जाते हैं, मोह है, माया है, उसके सब के मूल में है काम और क्रोध। और जब ये काम और क्रोध, काम यानी इच्छा लालसा, ये काम जो और इच्छा लालसा यानी चीज़ों की, वस्तुओं की, माया की, तो ये जो काम और क्रोध जो है, केले घर रीते, केले यानी कर दिया, घर यानी घर, रीते यानी खाली। तो अगर मैं स्वैर अनुवाद करूं थोड़ा इसका, तो ये हो गया कि मेरा शरीर जो है, तुका कह रहे हैं, तुकाराम महाराज जी कह रहे हैं कि मेरा शरीर, ये देह जो है, ये पूरा जीवन जो है वो विट्ठल के नाम से, विट्ठल से, उस परम सत्य से यूं लिप्त हो गया है कि अब काम और क्रोध को इसमें थोड़ी सी भी जगह नहीं मिलेगी।
इस काम और क्रोध ने ये पूरा घर जो है, ये देह का जो घर जो है, आत्मा का घर जो है, वो पूरी तरह से खाली कर दिया है। अब इसमें काम और क्रोध निवास नहीं करते। पूरी तरह से मन शुद्ध हो गया है, क्योंकि Bolava Vitthal पाहावा विठ्ठल करावा विठ्ठल जीव भाव। जब आप विट्ठल का नाम लोगे, उसका नाम स्मरण करोगे, हर जगह विट्ठल को पाओगे। अब ये है कि आप विट्ठल को पाओगे और विट्ठल आपको दिख जाएगा, और ये सब सिर्फ मंदिर में नहीं हो सकता। आपके सामने जो भी है, जो वस्तु भी है, उसमें भी आपको विट्ठल दिख जाएगा अगर आप भक्त हैं। करावा विठ्ठल, विठ्ठल ही विठ्ठल करते जाओ, शुभ ही शुभ करते जाओ, मंगल ही मंगल करते जाओ, शिव ही शिव करते जाओ। दोस्तों, ये चीज़ें जो हैं, ये अगर आप मराठी संस्कृति को नहीं समझते तो शायद समझने में, इस अभंग को समझने में गलती हो सकती है। इसलिए मैं सब समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि थोड़े आसान शब्दों में जो आप समझ पाए, इस आ, तरह से आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि जैसे हम कहते हैं कि शिव बोलो, शिव देखो, शिव करो, आस्था से करो, ऐसा ही है कि Bolava Vitthal पाहावा विठ्ठल करावा विठ्ठल जीव भाव। किसी के लिए ये शिव है, किसी के लिए विष्णु है, किसी के लिए शुभ है, किसी के लिए मंगल है। संत तुकाराम महाराज जी के लिए ये विट्ठल है। तो दोस्तों, ये था संत तुकाराम महाराज जी का अभंग Bolava Vitthal पाहावा विठ्ठल। इस अभंग का हिंदी अनुवाद थोड़े सरल, सीधे, आसान शब्दों में। मित्रों, मैं खुद हिंदी भाषिक नहीं हूँ, इसलिए अगर मुझसे कोई गलती हो गई हो, कोई भूल हो गई हो तो कृपया मुझे माफ़ कर दीजिएगा। मेरा प्रयास बस ये है कि इन महानुभावों के जो विचार हैं, जो सनातन विचार जो है, वो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचा सकूं। अगर आपको ये मेरा प्रयास अच्छा लगे तो इस वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिएगा, जिससे कि इस विचारों से, इस अभंगों से और इन महात्माओं के बोलों से और भी लोग लाभान्वित हों और लोगों को आ, हम इस अभंगों का और विचारों का प्रसार कर सके और हमारी Sanatana Dharm और संस्कृति का भी प्रसार कर सके।
आज्ञा लेता हूँ। अगर ये प्रयास अच्छा लगे तो फिर से इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और और भी कोई आपके पास सजेशन हो, कोई अभंग हो जिसके बारे में आप जानना चाहते हो तो कृपया इस वीडियो के कमेंट्स में मुझे ज़रूर बताइएगा। अगर आपके कोई सवाल हो, प्रश्न हो तो वो भी बात पूछिएगा, मैं उसके उत्तर देने का ज़रूर प्रयास करूँगा। तो अभी विदा लेता हूँ आपसे, धन्यवाद।